हलो दोस्तों, वेल्कम बैक, हम देखते हैं कि हमारा जो class 4 का lesson है action word and phrases, इसमें हमें बच्चों को क्या पढ़ाना है और क्या समझाना है, सबसे पहले तो हमें यहां पर बच्चों को action word का मतलब समझाना है, जिसके come, go, turn, set, up, down, यह सब क्या हैं हमारे action word हैं, तो इन action word का स्तेमाल करते हुए, बच्चे दो word के meaningful sentence बनाएंगे, बतलब दो words का स्तेमाल करते हुए, वो meaningful यहां पर sentences बनाएंगे, इसके बाद बच्चे यहां पर चार word का स्तेमाल करेंगे, चार word कौन से हैं, पहले तो आएगा, I, he, she, मतलब, कहनेगा मतलब कि यहां पर हम पहले लेंगे pronoun, उसके बाद कुछ verb आएंगे, जिसके found, saw, gave, take, took, फिर verb के बाद यहां पर कुछ conjunction आ और articles आएंगे, a, an, few, some, like that, और last में हमारे यहां पर singular plural word आएंगे, जैसे के pencil, pencils, tiger, tigers, तो इन तमाम चीजों का स्तेमाल करके, हम बच्चों को complex sentences बनाना यहां पर सिखाएंगे, साथ ही साथ, इस action words के हम यहां पर बच्चों को meaning भी बताएंगे, जिससे उनकी vocabulary भी क्या होगी, बहुत जादा increase होगी, और हम बच्चों को यह जो सबख है, grow में अलग अलग अक्टिविटीज देंगे, जिसकी वज़े से उनकी जो team work की जो capacity है, वो भी यहां पर increase होगी, साथ ही साथ, बच्चे जो words है, उनकी जो creativity है, उसकी यहां पर appreciation करना भी यहां पर हो सिखेंगे, ताकि यहां पर बच्चों का ना सिर्फ यहां पर हम जहनी तरखी करभाएं, बर जिस तरह से N.E.P. 2020 कहता है, हम उनकी मजमुई तरखी का यहां पर ध्यान रख सके, हमें बच्चों को यहां पर आने वाले नए words, meanings, नए action words की सरह से sentence formation होते हैं, कि सरह से हम ग्रोह में काम कर सकते हैं, कि सरह से हम words की beauty को creatively इस्थिमाल कर सकते हैं, यह सारे चीज़ें के हाँ पर सिखाएंगे, चलिए आये शुरू करते हैं यह word, action words and phrases N.E.P. 2020 के साथ, शुकरिया,